और तुम वहाँ पे अपने ताए मोटे बाप की लाशा वहाँ नाले गटरों में पड़ी है, गंगाओं में बह रही है, वहाँ पे तुम खड़े नहीं हो सकते और तुम पोस्टर डाल रहे हो I am stand with Israel.
नाले गटर पड़े लिए हैं। खड़े नहीं होते। Israel.
बैठ नीचे, नीचे बैठ, हाथ जोड़ पहले, हाथ जोड़, घुटने के बल बैठ पूरा। हाँ, नीचे आ, नीचे आ।
अबे हाथ जोड़,
हाथ जोड़, माफी मांग।
दोस्तों जय हिंद। एक कहावत है उत्तर भारत में कि बाप रहे अंधेरे में और बेटे का नाम पावर हाउस। यही हालत है अंधभक्तों की। उनको इजराइल से कोई लेना देना नहीं है, फिर भी इजराइल से दिल लगी लगाए बैठे हैं, दिल लगी करे बैठे हैं। देश में बिना इलाज लोग तड़प तड़प कर मर रहे हैं अस्पतालों में, अस्पतालों के बाहर, और यहाँ तक कि अंतिम संस्कार भी नसीब नहीं हो रहा है जिनकी चिता जलाई जा सके। लाश गंगा में बहाए जा रहे हैं, गंगा के तटों पर लाशें दफनाई जा रही हैं एक एक फुट दो दो फुट पर, और जिसे जानवर जो है नोच नोच कर पूरी इंसानियत का गला घोट रहे हैं और सिस्टम को तमाचे मार रहे हैं। तो ये भक्तों को दिखाई नहीं देता और ये लिख रहे हैं I am stand with Israel. भाई इजराइल तुम्हारा कोई रिश्तेदार तो है नहीं। लेकिन अंधभक्तों के लिए एक सदमे वाली खबर ये है कि अब जो अंधभक्त भारत के रहने वाले हैं और वो विदेशों में रह रहे हैं, गल्फ कंट्रीज में, Muslim Countries में, उनके लिए एक दुख भरी खबर है। आप सबको ये पता है कि किस तरह से अरब देश हो गए, चाहे गल्फ के हो गए या और भी इस्लामिक कंट्रीज हो गए, वो लोग इस वक्त इजराइल के खिलाफ चल रहे हैं, शुरू से भी थे और अब भी हैं। तो उन लोगों ने एक नियम लागू कर दिया है कि अगर कोई इजराइल के सपोर्ट में खड़ा होता है तो उसे 10 साल की सज़ा भी होगी और लाखों रुपए का जुर्माना भी होगा, जो तकरीबन 12 लाख के लगभग वो जुर्माना पड़ जाता है। तो ऐसे में कुछ भक्तों की कुटाई भी हुई है इस मामले में, जो विदेशों में रहते हैं, भारत में नौकरी नहीं करते, विदेशों में नौकरी करते हैं और लिख रहे थे कि I am stand with Israel, India stand with Israel, puncture पुत्रों को छोड़कर पूरा देश इजराइल के साथ है। तो ऐसे लोगों को कुवैत में जमकर सबक सिखाया गया है। कुछ सजा नहीं हुई है, नौकरी नहीं गई, लेकिन फिलहाल भारतीयों ने ही जाकर उनकी जान बचाई है, उनको समझाया बुझाया है कि बेटा ये जो हरकतें कर रहे हो ना, ये हरकतें जहां से जहां से हम लोग चल रहे हैं वहीं करना, लेकिन कुवैत में मत करना। कुवैत का यह घटना सामने आया है। कुवैत के जो अंधभक्त हैं उनको सबक सिखाने के लिए जो नियम बनाया गया उसके तहत कई भक्त जो हैं वो सदमे में हैं। इस मामले में दो तरह के वीडियो Social Media पर वायरल हो रहे हैं, जिसमें भक्त हाथ जोड़कर माफी मांग रहे हैं। यानी जिन भक्तों को, जो भक्त जो है एक जरा सी आंच आने पर दो कदम अपनी बातों पर ठहरे नहीं रह सकते, तुरंत माफी मांगने लग रहे हैं, और वो भक्त कह रहे हैं कि I am stand with Israel.
बैठ नीचे, नीचे बैठ, हाथ जोड़ पहले, हाथ जोड़, घुटने के बल बैठ पूरा। हाँ, नीचे आ, नीचे आ।
अबे हाथ जोड़,
हाथ जोड़, माफी मांग।
अंदर।
फर्स्ट हैंड डल गई गलती हो गई अब।
हमारा देश इस वक्त पूरी महामारी से जूझ रहा है। जूझ रहा है कि नहीं जूझ रहा है?
जूझ रहा है जूझ रहा है।
भारत के क्या हाल है?
और ऐसे
हाल बेहाल है देश के। ठीक है, लाशें गटरों में, नदियों में पड़ी है, पड़ी है।
हाँ सही बात।
और लाशों को ठिकाने कौन लगा रहा है? पंचर पुत्र लगा रहा है। और तुम पंचर पुत्र लिखते हो अब्दुल रमेश चंद्र सोलंकी, इनकी Facebook आईडी है।
हाँ।
ठीक है, ये रमेश चंद्र सोलंकी है। हाँ, अभी कहाँ रह रहे हैं? गल्फ कुवैत में, Islamic Country में रह रहे हैं।
हाँ।
क्या पोस्ट कर रहे हैं? कोई शेयर नहीं है, डायरेक्ट पोस्ट है। आतंकवाद से इजराइल बनकर ही निपटा जा सकता है। मतलब आतंकवाद से इजराइल बन करके, यानी फिलिस्तीन इजराइल से लड़ रहा है अपने जद्दोजहद के लिए, बच्चे मारे जा रहे हैं, तो वहां मतलब फिलिस्तीन वो क्या हो गया? आतंकवाद, आतंकवादी देश। और फिलिस्तीन को जो सपोर्ट करेगा वो सभी आतंकवादी। और प्यारे यार देश के तो आप मेन पुजारी आप हो, आपने ठेका ले रखा हमारे देश का, India का।
और कुवैत भी आतंकवाद हो, कुवैत भी आतंकवाद हो गया।
आप ठेकेदार हो। आप अगर देश के ठेकेदार हो तो आप यहाँ गल्फ में क्या कर रहे हो, Islamic Country में? अगर तुम्हारे खिलाफ अभी कानून है, अगर कोई बंदा I stand with Israel अगर कुवैत में लिखता है, दस साल उसको सजा है।
नहीं आने दिया।
अगर मैं, अगर एक मैं भारतीय ना, नागरिक न होने के वजह अगर न होता और तुम्हारे खिलाफ कार्रवाई करना चाहो, दस साल तक सड़ जाओगे तुम अंदर।
तो ये वीडियो का एक छोटा सा अंश है जिसे हमने अभी आपको दिखाया। इसमें यही सोलंकी साहब लिख रहे थे कि आतंकवाद से इजराइल बनकर ही निपटा जा सकता है, यानी कि जिन बेगुनाह फलस्तीन जो सत्तर तिहत्तर साल से मारे जा रहे हैं, चुन चुन कर मारे जा रहे हैं, पूरी दुनिया उनको कह रही है कि सबसे ज्यादा अत्याचार इजराइल इनके ऊपर कर रहा है, फ़लस्तीन के लोगों पर, उनके देश पर कब्जे करके, ज़मीनों को हथिया करके और फ़लस्तीनियों का कत्लेआम कर रहा है। उसे के अंधभक्त कह रहे हैं कि यह इजराइल जो है वो आतंकवाद से निपट रहे हैं, यानी जो मासूम बच्चे मर रहे हैं वो आतंकवादी हैं इनकी नज़र में। अब जो यही अपने पोस्ट में कह रहा था कि जो कह रहे हैं कि ऑक्सीजन आ रहा है मोहम्मद के शहर में, मैं बता दूं कि पहले वैक्सीन गई थी मेरे प्रभु श्री राम के शहर से। भाई श्री राम का शहर कौन है? अयोध्या। अयोध्या में तो भाजपा खुद ही लुटी पटी है। अभी पंचायती चुनावों में भाजपा वालों को खूब लात खाए और भाजपाइयों को चंद वोट भी ढंग से नहीं मिल पाए, कई सीटों पर वो हार गए हैं। और कौन सी वैक्सीन की आप बात कर रहे हैं? वो वैक्सीन जो भारत में बेची गई है, भारत से उठा करके एक बिजनेस डील के तहत विदेशों में भेजी गई, यानी उसके बदले पैसे के करार हुआ है, कोई फ्री में नहीं गया। रह गई बात वैक्सीन की, वैक्सीन कहाँ मिल रहा है? तमाम सेंटर खुले हुए हैं, तमाम तरह के रजिस्ट्रेशन हो गए, जिसको पहली डोज मिल गई उसको दूसरी डोज लगाने की उम्मीद अब खत्म हो गई क्योंकि वैक्सीन नहीं है। और बात कर रहे हैं विश्वगुरु की और दूसरे देशों में बांटने की। खैर, इनके अगले एक और पोस्ट है, उस पर भी अगर हम गौर कर लें तो थोड़ी भक्तों की नज़र की मेहरबानी उस पर भी हो जाए। इजराइल की टेक्नोलॉजी भी कमाल की है, मार वहां रहा है, धुआं यहाँ निकल रहा है। यानी कि जो यहाँ के लोग, जो लोग किसी भी तरह के हिंसा के खिलाफ हैं, इजराइल जो कि इजराइल जो फ़लस्तीन पर हमला कर रहा है, वहाँ लोगों की जानें ले रहा है, उसके खिलाफ हैं, तो ये कह रहे हैं कि वहाँ टेक्नोलॉजी भी क्या कमाल की है, मतलब हमला वहां हो रहा है, धुआं यहाँ निकल रहा है। तो इस तरह ये भक्तों की भाषा है। इसके अलावा एक और भक्त हैं जिनको लोगों ने घेर करके शुरू किया है और ये सबसे माफी मांग रहे हैं, हाथ जोड़ जोड़ कर माफी मांग रहे हैं, कह रहे हैं कि हमसे गलती हो गई। ये बात आप समझ सकते हैं इसी बात से कि जो भक्त एक Facebook कमेंट करके, Twitter पर लिख करके, अपना एक बयान जारी करके अपने ना बयान पे खड़े हो सकते हैं, ना अपने लिखे हुए अल्फाज पे खड़े हो सकते हैं। वो लिख रहे हैं मैं इजराइल के साथ खड़ा हूँ। ऐसी लूले लंगड़े और अंधभक्तों को लानत होनी चाहिए। और देखिए इस वीडियो में।
पे हमारे देश का हाल बेहाल है और वहां पे जो आप पंचर पुत्र के टाइप के कमेंट कर रहे हो, अब्दुल पुत्र, पंचर पुत्र अब्दुल, जो अब्दुल तुम्हारे ताए को, मोटे बा को, दादे को, तुम्हारे घर परिवार वाला जलाने वाला खड़ा नहीं हो रहा अंतिम संस्कार के लिए, वहां पे अब्दुल जैसे लोग आके खड़े हो रहे हैं और वहां पे आ, सब तुम्हारा क्रियाक्रम हम लोग कर रहे हैं और तुम यहाँ पे अरब का खा करके, गल्फ का खा करके, इस्लाम का खा करके इस्लाम के खिलाफ भड़काऊ पोस्टें करते हो।
मैं कुछ बोला?
तुम्हें शर्म नहीं आती?
बोल जोर से बोल।
शर्म है मेरे को, मेरे को दिल से गलती गलती हो गई है, मैं माफी मांग रहा हूँ। एक बार हाथ जोड़ से सब।
इंसानियत सबसे पहले धर्म है। यहाँ पे देख लिया तूने, वहां पे महामारी चल रही है और तुम वहां पे अपने ताए मोटे बाप की लाशा वहां नाले गटरों में पड़ी है, गंगाओं में बह रही है, वहां पे तुम खड़े नहीं हो सकते और तुम पोस्टर डाल रहे हो I am stand with Israel.
उसका मत होते। Israel.
तो दोस्तों ये तो रहा अंधभक्तों का हाल जो विदेशों में गए हैं और वहां से आग उगल रहे हैं मुसलमानों के खिलाफ, Palestine के खिलाफ। लिखते हैं कि I am stand with Israel. दो मिनट अपने बातों पे खड़े नहीं हो सकते हैं, लिखते हैं स्टैंड विथ इजराइल। तो ऐसे इजरायली भक्तों को सबक विदेशों में सिखाया जा रहा है। इसके साथ ही भारतीय जनता पार्टी के सबसे कद्दावर पुराने बड़े लीडरों में जिनकी पूजा होती है, उनका नाम है प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी, जो पूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं अटल बिहारी वाजपेयी। हम उनकी बात कर रहे हैं। जब किसी दौर में जब वो प्रधानमंत्री नहीं बने थे, जब जनता दल के लिए वो चुनाव लड़ रहे थे, प्रचार कर रहे थे, तो उस दौरान उन्होंने अपना एक भाषण दिया था जो अब जमकर वायरल हो रहा है। और उन्होंने अपने भाषण में कहा था कि जो है वो Palestine के साथ हैं और इजराइल का विरोध कर रहे हैं, क्योंकि इजराइल ज़बरदस्ती कब्जा किए बैठा है फ़लस्तीनियों की ज़मीनों पर। तो इस तरह से आप देखिए, क्योंकि ये ब्लैक एंड वाइट ज़माने का है, जब दूरदर्शन का ही ज़माना हुआ करता था, कोई और टेलीविज़न चैनल नहीं हुआ करता था। तो देखिए इस वीडियो में आप समझ लीजिए।
कि अरबों की जिस जमीन पर इजराइल कब्जा करके बैठा है वो जमीन उसको खाली करना होगी। आक्रमणकारी आक्रमण के फलों का उपभोग करे, ये हमें हमें अपने संबंध में स्वीकार नहीं है। तो जो नियम हम पर लागू है वो औरों पर भी लागू होगा।
अरबों की जमीन खाली होना चाहिए। जो फिलिस्तीन है, उनके जो फिलिस्तीनी हैं, उनके उचित अधिकारों की प्रस्थापना होना चाहिए।
तो देखा आपने अटल बिहारी वाजपेयी, जो भारतीय जनता पार्टी के सबसे कद्दावर नेताओं में शुमार थे, पूर्व प्रधानमंत्री भी वो थे, वो प्रधानमंत्री भी रह चुके थे भारत जैसे देश का। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि उनके दिल में इंसानियत थी। उन्होंने ये कहा था कि वो इजराइल के विरोध में हैं और फलस्तीनियों का समर्थन करते हैं। लेकिन अंधभक्त जो है वो इसलिए उसका विरोध कर रहे हैं फिलस्तीन का और समर्थन में खड़े हैं इजराइल के, क्योंकि उनके रिश्तेदार नहीं हैं। लेकिन हाँ, एक चीज़ कॉमन है, अंधभक्त मुस्लिम विरोधी हैं धर्म के आधार पर, तो उसी तरह इजराइल भी धर्म के आधार पर मुस्लिम विरोधी है। तो बस यही एक कॉमन चीज़ है कि मुस्लिम विरोध, और मुस्लिम विरोध के चक्कर में ये अंधभक्त भक्त इतने पिट रहे हैं कि इनकी इज्जत भी लुट रही है सड़कों पर। अब आप एक और देखिए, भारत में नौकरी नहीं मिल रही अंधभक्तों को, लेकिन इजराइल से नौकरी मांग रहे हैं। शायद ये भी हो सकता है कि अंधभक्ति में इजराइल से इसलिए नौकरी मांग रहे हैं क्योंकि भारत में नौकरी मिल नहीं रही है। हो सकता है दो रोटी खाने के लिए इजराइल से मिल जाए, इनका पेट चल जाए। इसके साथ ही मैं आपको एक चीज़ और दिखा दूं कि एक अंधभक्त का ट्वीट, एक अंधभक्त का Social Media पोस्ट, जिसे देख करके आप हंसेंगे। ये अंधभक्त अपना पूरा प्रोफाइल बता रहा है और कह रहा है कि वो इजराइल की सेना में नौकरी चाहता है, नौकरी करना चाहता है, वो भी बिना सैलरी, मतलब मुफ्त में वो काम करना चाहता है, उसे नौकरी चाहिए बस इजराइल की सेना में। लेकिन ये नौकरी भारत में क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि भारत में उसे नौकरी नहीं मिल रही। ये नौकरी जो इजराइल से मांग रहा है वो भारत की सरकार से नौकरी क्यों नहीं मांगता? मोदी जी को तो बहुत ही डंका पीट करके इन लोगों ने जिताया, जिताया था और मोदी जी जी से बहुत उम्मीदें लगा रखी थी। लेकिन आज देखिए, आज मोदी जी गायब हैं। इलेक्शन में जब होना होता है तब हर हर मोदी, जय जय मोदी, घर घर मोदी, यही अंधभक्त करते हैं। लेकिन जब मौके की बात आती है तो अंधभक्त सड़क पर खड़ा खड़ा मर जाता है, लेकिन उसे मोदी सरकार पूछने नहीं आती और नौकरी तो बहुत दूर की बात है। तो इसके साथ ही एक मुंह चिढ़ाता हुआ, अंधभक्तों को मुंह चिढ़ाने वाला एक वीडियो वायरल है, इसको भी आप देखिए और समझिए कि अंधभक्तों का किस तरह से मजाक उड़ रहा है पूरी दुनिया में, भारत ही नहीं पूरी दुनिया में। और इसको देखिए, समझिए।
बाप रोड पे पड़ा ऑक्सीजन के लिए तड़फ रहा है, माँ अस्पताल में पड़ी बेड के लिए तड़फ रही है, रिश्तेदारों की लाशें लावारिस गंगा में गोते खा रही हैं, ऑक्सीजन Saudi Arabia, कुवैत, दुबई से आ रहा है और बेटा अब्दुल को सबक सिखाने के लिए Social Media पे ट्रेंड चला रहा है कि I stand with Israel. अंधभक्ति भी गजब की चीज़ है। लगे रहो खैनी मांग कर खाने वालों, तुम्हारी औकात ही यही है।
तो लगे रहो खैनी मांग कर खाने वालों, तुम्हारी औकात यही है। तो अंधभक्तों के लिए ये बंदे ने जो बोला है बहुत ही सही है, क्योंकि मांग मांग कर खाने वाले लोग हैं, खैनी मांग मांग कर खाते हैं, चूंकि इसने मिसाल बताया है अंधभक्तों की, तो इसलिए भक्तों की औकात यही है। और भक्त छोटी सोच के, मतलब इनकी सोच इतनी तंग है कि धर्म के आधार पर ये किसी का भी समर्थन कर देते हैं। ये और ये कह रहे हैं कि भाई फ़लस्तीन पे भले ही कितना जुल्म हो रहा हो, जुल्म हो रहा हो सत्तर तिहत्तर साल से, लेकिन हमास भी और फ़लस्तीनी भी जो रॉकेट दाग रहे हैं उससे भी तो इजरायली मर रहे हैं। भाई आप इन चीज़ों पर गौर करो कि बेगुनाह कौन है, शुरुआत कौन कर रहा, मारा किसको जा रहा है, कत्ल किसको किया जा रहा है, उस चीज़ पर ज़्यादा गौर करो। इजराइल के चक्कर में ना पड़ो। जो नौकरियां आपके पास बची हुई हैं, जो इज्जत आपने बनी बनाई हुई है विदेशों में जाकर के वहाँ नौकरी कर रहे हैं, वो मोदी सरकार के या भाजपाइयों के रहमो कदम पे करम पे नहीं है, वो आपकी अपनी मेहनत, अपनी काबिलियत के बेस पर है। तो अपनी काबिलियत पर कालख क्यों पोत रहे हो, अपने मुंह पर चूना क्यों पोत रहे हो? जो भारत में रहने वाला जो आपका परिवार है वो कितना अपमानित महसूस कर रहा होगा आपके इस Facebook कमेंट से, Twitter पर लिखे गए ट्वीट से और आपके इतने फालतू वाहियात घटिया वीडियोस से। तो इसीलिए मैंने जो शुरू में कहा था कि बाप रहे अंधेरे में और बेटे का नाम पावर हाउस, यही है। बाप बेचारा जिंदगी भर जिंदगी भर जो है वो एड़ियां रगड़ रगड़ कर दो पैसे कमा करके बेटे को बड़ा बड़ा किया, पाला पोसा, पढ़ाया, और बाप बेटा जो है अब बाप को नकार करके वो मोदी जी की अंधभक्ति में इजराइल इजराइल चिल्ला रहा है, कह रहा है I am stand with Israel, लेकिन बेचारा ये नहीं सोचता कि बाप के लिए, रिश्तेदारों के लिए, माँ के लिए ऑक्सीजन नहीं है, बेड नहीं है, वेंटिलेटर नहीं है, और यहाँ तक कि दो पैसे की नौकरी भी नहीं है जिससे आप अपने परिवार को खिला सकें। फिलहाल क्या कहते हैं आप इस वीडियो के बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, और अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें। आप हमें Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं, Twitter पर आप लिख सकते हैं Times Mail न्यूज़ और हमारे Twitter हैंडल को फॉलो कर सकते हैं। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नई खबर के साथ। जय हिंद।